इस नए वर्स का प्रारंब हो रहा है कन्या लग्न में हो रहा है कन्या लग्न में होने के कारण यहाँ पर कुछ रासियां है यwill यजैसे करक राशी कन्या राशी तुला राशी और विश्चिक राशी यह चान राशि वालों के लिए अदन वाहन और घर के सम्रिध्थी करक लगन वालों के लिए सबसे बड़ी बात है कि मंगल यो कारक होगा मंगल यो कारक होने के साथ जो है उनका लगनेस जो है चंद्रमा धनभाव में होने की वज़से और सुक्र का संबंद मंगल से होगा इस वज़से इनको बाहन का घर का और नै फलेट का हो सकता है सोफा सेट का या कोई भी बैठने वाली चीजूं का ये घर में आगमन हो सकता है दूसरा है कन्यारा कन्यारासी वालों के लिए यह महत्वपूर्ण होगा महत्वपूर्ण योगा की भागेस जो है सुक्र भागे को देखेगा और ब्रहस्पति की इस्तिती अच्छी होने के उ सबसे वड़ी बात है कि भाग अच्छा होने के वज़त से किसी तिर्थ अस्थल पर यह जा सकते हैं दर्सन करने के लिए ऐसी विस्तिति जो है कन्या लगन वालों के लिए या राशी वालों के लिए उसके बाद तीसरा है तुला तुला राशी जो है संब्रिध्धी का देवतक है सुन्दरता का देवतक है इन राशी वालों के लिए सनी योग कारक माना जाता है तो इसमें अगर कोई फैक्टरी बैठाना चाहे तो इस योग के कारक व्यक्ति जो है फैक्टरी का वाहन का घोड़ा गाड़ी नई चीजों का या हो सकता है इलेक्टरानिक चीजों का भी वह खरीच सकते हैं उनके लिए लाबप्रद होगा अगर कंप्यूटर खरीद ले या ब्रिष्टिक लगनवालों के लिए चंद्रमा कर्म छेत्र में उनके बहुत ब्रिद्धी करेगा कर्म को बढ़ाएगा उनके भागे को बढ़ाएगा और घोड़ा और वाहन का यूग इनको प्रशूर मात्रा में प्राप्त हो सकता है इनको किसी के सहयोग से वाहन मिलने की विसी इस संभाव नहीं, जाइक साथ